नमस्कार दोस्तों, स्टडी स्टूडियो 2.0 में आपका स्वागत है। आज हम लाएंगे अप्रैल के current affairs आपके लिए। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। पहला question, which of the following firms build the water metro for Kochi? Kochi के लिए जल परियोजना शुरू हुई, वो किसने बनाया है? तो वो आपके कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया है। Build the water metro for Kochi, Kochi shipyard limited. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कोची जल मेट्रो परियोजना डैश शहर में डैश के चारों ओर 10 द्वीपों को जोड़ेगी। किस तट पर, किस तट के 10 शहरों को, 10 द्वीपों को जोड़ेगी? तो वो आपके मालाबार तट पे। कोची परियोजना मालाबार तट में शहरों के चारों ओर 10 द्वीपों को जोड़ेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सिक्सटी एटवें फिल्म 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 फेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ गायक का पुरस्कार किसे मिला है? फिल्म फेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ गायक को मतलब अरिजीत सिंह को मिला है, सर्वश्रेष्ठ गायक को फिल्म फेयर अवार्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सिक्सटी एटवें हुंडई फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? फिल्म फेयर में सर्व, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री तो मिला है आलिया भट्ट को। Alia Bhatt right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस फिल्म को सिक्सटी एटवें हुंडई फिल्म फेयर अवार्ड्स 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सर्वश्रेष्ठ फिल्म जो मिला है गंगूबाई काठियावाड़ी को। इस, इसी में आलिया भट्ट ने अभिनय किया था, उसके लिए उनको सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मिस इंडिया 2023 का ताज किसने पहना, किसे पहनाया गया? 2023 का मिस इंडिया किसने जीता? वो आपकी जीती है नंदिनी गुप्ता। इसने नंदिनी गुप्ता ने 2023 का मिस इंडिया जीता है, याद रखिएगा। चलिए next question, Femina Miss India 2023 का कौन सा संस्करण, संस्करण मणिपुर में हुआ था? जो मिस इंडिया 2023 हुआ था वो मणिपुर में हुआ था। वो कौन सा संस्करण था? वो फिफ्टी नाइनवा संस्करण था, याद रखिएगा, मणिपुर में हुआ था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कोच्चि की जल मेट्रो परियोजना केरल सरकार और किस, किसके द्वारा वित्त पोषित है? कोच्चि की जल, जल परियोजना केरल सरकार और जर्मनी फर्म के साथ मिलकर वो निर्मित है। वो दोनों पैसों की जो ज़रूरत है केरल सरकार और जर्मन फर्म दे रही थी, जिसके कारण कोच्चि की जल मेट्रो परियोजना बनी। चलिए next question, Miss India title 2023 में फर्स्ट रनर अप कौन रही है? पहली रनर अप जो आपकी रही है श्रेया पूजा रही हैं। कौन? श्रेया पूजा। नंदिनी गुप्ता इसकी विनर रही हैं। नंदिनी गुप्ता विनर, याद रखिएगा।
रनर अप जो रही हैं श्रेया पूजा रही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अप्रैल 2023 में फिल्म फेयर पुरस्कारों की घोषणा की गई है। निम्नलिखित में से किस अभिनेता को प्रमुख भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में सम्मानित किया गया है? तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार आपके राजकुमार राव को मिला है। राजकुमार राव राइट आंसर बनेगा आपको। चलिए next question, the first phase of Kochi water metro service will begin from which of the following terminal? Kochi जल परियोजना की जो शुरुआत होगी वो किस टर्मिनल से होगी पहली बार? तो वो होगी आपके हाई कोर्ट व्यापिन टर्मिनल से। हाई कोर्ट व्यापिन टर्मिनल से उसकी फेज़ वन की शुरुआत होगी। चलिए next question, Prem Chopra was awarded which of the following awards at the Hyundai Filmfare award? Prem Chopra को life time achievement award award के साथ सम्मानित किया गया है। ये इंपॉर्टेंट बनेगा, याद रखिएगा प्रेम चोपड़ा को। चलिए next question, what is the Kochi water metro, Kochi water metro परियोजना क्या है वो आपसे पूछा है। तो वो है a water transport project for Kochi backward. Water transport के लिए बना है, माल मतलब कोई भी जैसे ट्रेडिंग के लिए वो बना है। चलिए next question, the winner of Miss India 2023 title is from which of the following state? जो विनर बनी है मिस इंडिया की, कौन है वो? आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे क्योंकि ये पीछे हमने क्वेश्चन बता दिया है। तो विनर जो है मिस इंडिया की वो कौन से राज्य की है? वो है आपके राजस्थान। ये इंपॉर्टेंट बनेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला मिस इंडिया का खिताब किसने जीता है? मिस इंडिया का खिताब पहली बार किस, किसने जीता था? तो पहली बार जो जीता था एस्तेरे विक्टोरिया अब्राहम ने जीता था। एस्तेरे विक्टोरिया अब्राहम ने पहली बार मिस इंडिया खिताब जीता था। Next question, when did the project tiger wildlife project started? Project tiger wildlife जो शुरू हुआ था वो एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर से शुरू हुआ था। प्रोजेक्ट टाइगर विल्ड लाइफ एक अप्रैल दो हज़ार तिहत्तर से, उन्नीस सौ तिहत्तर से। चलिए next question, the largest tiger reserve in India, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, इसको सेवन स्टार मार्क कर ले। लार्जेस्ट, लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व जो है वो आपके नागार्जुन पार्क में, तो ये इंपॉर्टेंट बनेगा, याद रख लीजिएगा। चलिए आज के लिए इतना ही। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें ताकि आगे एक वीडियो बनी रहे।